हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, गुड इवनिंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel triple C by first पर। फ्रेंड्स, आज हम सभी के लिए आज का ये दिन बहुत खास होने वाला है, क्योंकि आज हम सभी 2020 को अलविदा कहने वाले हैं और हमारा ये गुड इवनिंग आज 2020 का अंतिम गुड इवनिंग होगा, है ना। इसके बाद हम सभी न्यू ईयर 2021 में प्रवेश करने वाले हैं और हमारी ऐसी दुआएं हैं, हमारी ऐसी शुभकामनाएं हैं आप सभी के साथ कि आप सभी के लिए नया साल 2021 ऐसी खुशियां लेकर आए जिसकी आप कामना करते हैं, है ना। जिस चीज़ की आप कामना करते हैं, जिसके लिए आप मेहनत करते हैं, जिसके लिए आप पढ़ाई करते हैं, वो चीज़ आपको ज़रूर मिले इस नए साल 2021 में। ऐसी हमारी शुभकामनाएं हैं आप सभी के साथ। लेकिन करना क्या है, आप सभी को 2021 में प्रवेश करते ही अपने आप को भी बदल देना है। बदलने का मतलब है आप जितना ज़्यादा मेहनत करते थे अभी तक जिस चीज़ को पाने के लिए, है ना, अगर आप पढ़ाई करते हैं, नौकरी लेना चाहते हैं, तो उसके लिए जो भी मेहनत करते थे, आप कोई बिजनेस करते हैं या फिर आप कोई भी कार्य करते हैं जिसके लिए आप बहुत मेहनत करते हैं, उसको और एडवांस बना देना है और अच्छे से उस पर आपको काम करना है और उस पर मेहनत करना है ताकि आपको सक्सेस हर हालत में मिले। और ये हमारी दुआएं हैं, हमारी शुभकामनाएं आप सभी के साथ हैं कि आप सभी अगर मेहनत करते हैं, मन से कार्य करते हैं तो 100% आपको सफलता मिलती है, ठीक है। और हमारी दुआएं, हमारी शुभकामनाएं आप सभी के साथ हैं कि आने वाला नया साल 2021 आपके लिए खुशियां लेकर आए, आपके परिवार के लिए खुशियां लेकर आए, आपके भाई बहन, माता पिता सभी के लिए खुशियां लेकर आए, ऐसी हमारी कामना है आप सभी के साथ, ठीक है। तो इसी के साथ शुरुआत करते हैं आज के सेशन को। और आज का ये सेशन होने वाला है कंप्यूटर लैंग्वेज से संबंधित। हालांकि इसमें और भी बहुत सारे क्वेश्चन हमने शामिल किए हैं, लेकिन कंप्यूटर लैंग्वेज से भी संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन हमने इस क्लास में आज शामिल किए हैं, क्योंकि आ, बहुत सारे क्वेश्चन आपके कंप्यूटर भाषाओं से संबंधित पूछे जाते हैं, ठीक है। तो चलें भाई, सभी तैयार हैं, है ना। गुड इवनिंग आप सभी को, गुड इवनिंग भाई। सबसे ज्यादा आप लोग भाई क्लास को शेयर करो। और ये आज अंतिम गुड इवनिंग है, ऐसा हमने आपको बता दिया, क्योंकि आज 2020 का अंत होने वाला है और हम सभी इस 2020 को अलविदा कहने वाले हैं, ठीक है। तो अब हमें नए साल में प्रवेश करना है एक नए तरह से, और ये आप लोग कर सकते हैं, एक नए तरह से प्रवेश कर सकते हैं, है ना, ये आप लोग कर सकते हैं। और जो भी आपने सोचा है, जिसको पाने के लिए लक्ष्य बनाया है, उसको और मजबूत कर लीजिएगा, और आप मजबूत कर लीजिएगा। और 2021 में प्रवेश करते ही आप अपने आप को एकदम बदल दीजिएगा, ठीक है। और जिस चीज के लिए मेहनत करते हैं उसको पाने के लिए आपको पूरा मेहनत करना है, बिल्कुल पॉजिटिव होकर के काम करना है। और ये मेरी दुआ है कि निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी इस 2021 में, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ शुरुआत करते हैं एक बार और आप सभी के लिए गुड इवनिंग, राम राम, जय हिंद।
आज का सबसे पहला क्वेश्चन देखिए पूछा क्या गया है, निम्न में से कौन ई कॉमर्स का उदाहरण है? बताएंगे आप सभी, इसमें से कौन ई कॉमर्स का एक एग्जाम्पल है, बताइए। ई कॉमर्स का एग्जाम्पल पूछा है तो ई कॉमर्स में कौन सा आता है? बी टू बी आता है, जी टू जी आता है, जी टू सी आता है या जी टू ई आता है? बताइए भाई। पहला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, ठीक है। और आज इस क्लास में 30 प्रश्न होंगे, तो आप सभी को सभी के सही आंसर भेजने हैं, और जिनको नहीं पता है नो प्रॉब्लम, इसका PDF भी हम अपने टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा देंगे, या फिर ये सभी क्वेश्चन आपको हमारे वेबसाइट पर भी मिल जाएंगे, वहां से भी इसको PDF आप ले सकते हैं। ई कॉमर्स का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स, कौन सा संबंधित है? तो यहां पर हो जाएगा ऑप्शन पहला we to be, ये होता है business to business, e commerce से संबंधित है। अगर बात करें जी टू ई की या फिर जी टू सी की, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ई गवर्नेंस से संबंधित हो जाएगा, ई गवर्नेंस से संबंधित हो जाएगा। और ये चीज भी हमने अपने क्लास में ऑलरेडी पढ़ाई है, आ, उसका लिंक हम आपको टेलीग्राम पर भेज देंगे, जिसमें हमने ई गवर्नेंस के सभी मॉडल के बारे में बात की है। ई गवर्नेंस के सभी मॉडल और आपका जो ई कॉमर्स है उसके सभी मॉडल के बारे में डीपली बात की है, ठीक है। अगर आप लोग ना ढूंढ पाना तो उसको हम टेलीग्राम पर भेज देंगे। तो यहां पर क्या हो जाएगा, पहला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, इसको ध्यान रखना है सभी बच्चों को। चलिए क्वेश्चन अगला देखिए, कंप्यूटर की किस जनरेशन में वैक्यूम ट्यूब टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया? कौन सी जनरेशन में वैक्यूम ट्यूब टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया, बताइए। फर्स्ट जनरेशन में किया गया था, सेकेंड जनरेशन में किया गया था, थर्ड जनरेशन में किया गया था, या फिर फोर्थ जनरेशन में किया गया था? कौन सा होगा सही जवाब? आप सभी बच्चे जल्दी से जवाब भेजें भाई, क्या होगा सही जवाब। और आपने अगर शेयर नहीं किया है तो प्लीज सभी साथी क्लास को शेयर जरूर करें, ठीक है, आप लोग शेयर जरूर करें क्लास को। क्वेश्चन नंबर सेकंड का सही जवाब होगा फर्स्ट जनरेशन में, है ना, प्रथम जनरेशन में वैक्यूम ट्यूब इस्तेमाल किया गया था। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, भारत का पहला सुपर कंप्यूटर कहां बना था? भारत का पहला सुपर कंप्यूटर कहां बना था, बताएंगे आप सभी। कानपुर, पुणे, हैदराबाद या नन ऑफ these. इसमें से कौन सा आपका सही जवाब है? ऑप्शन बी पुणे, महाराष्ट्र में भारत का पहला सुपर कंप्यूटर बना था, जिसका नाम था परम, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर क्या पूछा है आपसे, निम्न में कौन सी मेमोरी में रखा डेटा पावर सप्लाई बंद होने के बाद भी सुरक्षित रहता है? यहां पर होगा बंद, ठीक है, ये बाद लिख गया लेकिन बंद है यहां पे। तो किस किस मेमोरी में रखा डेटा पावर सप्लाई बंद होने के बाद भी सुरक्षित रहता है, ये आप बताएंगे। रैम के अंदर ऐसा होता है, रोम में होता है, या दोनों में होता है, या फिर नन ऑफ these, इसमें से कोई नहीं।
तो देखो यहाँ पर हो जाएगा बी आपका, रोम के अंदर ऐसा होता है, है ना। रोम में रखा डेटा, पावर सप्लाई बंद हो जाती है, आपका कंप्यूटर बंद हो जाता है, उसके बाद भी सुरक्षित रहता है। और रोम का मतलब होता है रीड ओनली मेमोरी, इस डेटा को केवल हम रीड कर सकते हैं, तो इसका मतलब क्या होता है, रीड ओनली मेमोरी होता है। और रोम को हम नॉन वोलेटाइल भी कहते हैं, इसको भी आपको समझना पड़ेगा। क्या कहते हैं, नॉन वोलेटाइल कहते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है। रैम के अंदर जो भी डेटा होता है वो अस्थाई होता है, मींस वो आपका टेम्परेरी होता है। जब तक आपका कंप्यूटर ऑन होता है तब तक डेटा रैम में होता है, और जैसे ही सप्लाई बंद हो जाती है यानी कि कंप्यूटर ऑफ हो जाता है तो रैम से डेटा ऑटोमेटिक डिलीट हो जाता है, ठीक है, वो आपको नहीं मिलने वाला है। तो रैम के अंदर जो डेटा होता है वो कैसा होता है, अस्थाई होता है, टेम्परेरी होता है। ओके, चलिए तो यहाँ पर होगा रोम, जिससे डेटा आपका सप्लाई बंद होने के बाद भी सुरक्षित रहता है, यानी कि वहां से वो डेटा डिलीट नहीं होता है रोम के अंदर से। अगला क्वेश्चन देखिए, जीमेल में अधिकतम स्पेस कितना होता है? आपके जीमेल में, आपके गूगल मेल में जो मैक्सिमम स्पेस है स्टोरेज का, स्टोरेज का स्पेस पूछा है, वो कितना होता है? चलिए भाई, कौन सा होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर? तो यहाँ पर हो जाएगा फिफ्टीन जीबी, पंद्रह जीबी का होता है, ठीक है। आपके जीमेल में जो स्पेस होता है वो कितना होता है, पंद्रह जीबी का होता है। वेरी गुड। अगला क्वेश्चन देखिए, कोशिश करना है सभी प्रश्नों के सही आंसर भेजें। जितना ज़्यादा कोशिश करोगे, ठीक है, उतना ज़्यादा सीखोगे, क्योंकि कोशिश करने से आपका जो माइंड होगा वो सौ परसेंट लगेगा। और जब माइंड आप जहां पर भी अपना हंड्रेड परसेंट लगा देंगे, सौ परसेंट लगा देंगे, तो निश्चित रूप से वो चीज़ें आपके दिमाग में घुस जाएंगी, है ना, वो चीज़ें आपको याद हो जाएंगी आगे के लिए, हमेशा हमेशा के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, ब्राउजर में नई टैब ओपन करने की शॉर्टकट की क्या होती है? ब्राउजर में अगर आप एक नई टैब ओपन करना चाहते हैं बाई शॉर्टकट की, तो कौन सी ऐसी शॉर्टकट की है जो दबा देंगे और एक नई टैब ओपन हो जाएगी। सभी बच्चों को पता है टैब क्या होता है, ब्राउजर क्या होता है, ठीक है, यस या नो आप लोग बता दें कमेंट बॉक्स में, क्या ये चीजें आपको आती हैं? ब्राउजर क्या होता है, टैब क्या होता है, ठीक है। तो यहां पर देखिए कंट्रोल टी हो जाएगा आपका राइट आंसर। एक बार फिर से हम आपको बता देते हैं, जैसे कि अभी हम अपने ब्राउजर में आ चुके हैं। ब्राउजर आपके मोबाइल फ़ोन में, आपके कंप्यूटर में, जैसे कि गूगल क्रोम होता है, मोजिला फायरफॉक्स होता है, इंटरनेट एक्सप्लोरर होता है, जिससे आप किसी वेबसाइट पर विजिट करते हैं वही तो आपका ब्राउजर होता है। और इस ब्राउजर में आप अगर एक नई टैब, एक नई टैब ओपन करना चाहते हैं तो क्या करते हैं, तो देखो यहाँ पर होता क्या है, आप देखेंगे चलिए मैं अभी आपको दिखाता हूं। यहां पर जब किसी ब्राउजर में आप कोई नई टैब ओपन करते हैं तो सिंपली आप क्या करते हैं, ये जो प्लस का निशान है यहाँ पे क्लिक करते हैं। इस प्लस के निशान पर क्लिक करते हैं तो एक न्यू टैब ओपन हो जाती है। लेकिन जैसे देखो हमने प्लस के निशान पर अपने माउस को रोका थोड़ी देर के लिए तो यहाँ पे लिखकर आ गया है open a new tab control T. मतलब अगर आप कंट्रोल टी दबा देते हैं तो भी आपका एक नया टैब ओपन हो जाता है। देखिए जैसे हमने कंट्रोल टी दबाया तो एक नया टैब यहाँ पर ओपन हो चुका है। ठीक है, तो यही आपसे पूछा गया, ये टैब होती हैं, जैसे यहाँ पर इस टैब में काम कर रहे हैं तो आप कुछ और काम करना चाहते हैं तो एक न्यू टैब ले सकते हैं और यहाँ पर कोई और कार्य कर सकते हैं, है ना। इसके अलावा भी एक और न्यू टैब ले सकते हैं, ऐसे बहुत सारी टैब आप ओपन कर सकते हैं। इसी को ओपन करने की शॉर्टकट की है कंट्रोल टी। और एक चीज ध्यान रखना है, ठीक है, कंट्रोल डब्ल्यू से हम जो अभी टैब ओपन की उसको क्लोज कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये हो जाएगा कंट्रोल टी, जिससे हम नई टैब ले सकते हैं ब्राउजर में। और अगर हमसे पूछे कि टैब को क्लोज करना है तो कंट्रोल डब्ल्यू हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन सेवन का जवाब करिए। एईपीएस में पी का मतलब क्या होता है? एईपीएस में पी का मतलब क्या होता है? क्या होगा सही जवाब? पेमेंट हो जाएगा फिर ऑप्शन पहला, क्योंकि इसका मतलब होता है आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम, तो यहां पर हो जाएगा पेमेंट। ठीक है, तो याद रखना है यहां पर हो जाएगा पेमेंट। अच्छा एक चीज और आपको ध्यान रखना है, कई बार ये क्वेश्चन भी आता है कि एईपीएस से पैसे निकालने के लिए अगर आप पैसे निकालना चाहते हैं तो क्या आपको अकाउंट नंबर की आवश्यकता पड़ती है? यस या नो बताइए, क्या आपको अकाउंट नंबर की आवश्यकता पड़ती है? तो नहीं पड़ती है, ये फॉल्स होगा, है ना, नहीं पड़ती है। आपको क्या करना होता है, केवल अपना आधार नंबर देना होता है और आधार नंबर के साथ साथ आपका फिंगरप्रिंट चाहिए होता है, आपका फिंगरप्रिंट चाहिए होता है और आप पैसे निकाल सकते हैं। तो अकाउंट नंबर देने की कोई आवश्यकता नहीं होती है एईपीएस के अंतर्गत, आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम के अंतर्गत। ठीक है, Libreoffice में फुल स्क्रीन की शॉर्टकट की क्या है बताएंगे आप सभी बच्चे। Libreoffice में फुल स्क्रीन करना चाहते हैं तो क्या होगी शॉर्टकट की? इसका शॉर्टकट की क्या होगा? कंट्रोल शिफ्ट और जे होगा, कंट्रोल शिफ्ट और जे होगा इसका शॉर्टकट की। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, अली बाबा के फाउंडर हैं, बताएंगे आप अली बाबा के फाउंडर निम्न में से कौन हैं? आप सभी जो अभी अभी क्लास में जुड़े हैं लाइक शेयर जरूर करना क्लास को, ठीक है, तो सभी साथी लाइक शेयर जरूर करें। ओके, चलिए अली बाबा के फाउंडर यहां पर आपको आंसर करने हैं और सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन ए जैक मा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपका राइट होगा।
क्वेश्चन अगला देखिए, यूएस सरकार के किस विभाग ने इंटरनेट की शुरुआत की थी? यूएस विभाग के किस, यूएस सरकार के किस विभाग ने इंटरनेट की शुरुआत की थी? आप सभी बताएंगे, वाणिज्यिक विभाग ने की थी, रक्षा विभाग ने की थी, न्यायिक विभाग ने की थी, या इसमें से कोई नहीं। चलिए, तो यूएस सरकार के किस विभाग ने इंटरनेट की शुरुआत की थी? रक्षा विभाग ने की थी। और सबसे पहला नेटवर्क कौन सा बनाया था? सबसे पहला नेटवर्क कौन सा बनाया था? आरपा नेट बनाया था, ठीक है, आरपा नेट, इसको ध्यान रखना है। जो सबसे पहला नेटवर्क था वो कौन सा था? आरपा नेट। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है, ठीक है। Advance research project agency network, ARPA नाम की एक संस्था थी, कंपनी थी जिसने इसको डेवलप किया था, बनाया था और सबसे पहले रक्षा विभाग में लगा था, ठीक है। चलिए, वेकअप क्या है? वेकअप क्या है ये आपको आंसर करना है। तो सिस्टम इंफॉर्मेशन को कॉपी करना है ना, वेकअप कहलाता है। सिस्टम इंफॉर्मेशन को कॉपी करना ही वेकअप कहलाता है। क्वेश्चन अगला देखिए, एक सेल को किसके द्वारा परिभाषित किया जा सकता है? एक सेल को किसके द्वारा परिभाषित किया जा सकता है? एक सेल को किसके द्वारा परिभाषित किया जा सकता है? कॉलम व रो को अलग करने वाला भाग होता है, एक इनपुट बॉक्स होता है जहां पर कुछ इनपुट करते हैं, एक आयताकार मार्कर होता है। तो आप कह सकते हैं उपरोक्त सभी वाला ऑप्शन सही है, ऑल ऑफ these correct है। यहाँ पे वर्क स्पेस से तात्पर्य है, बताइए वर्क स्पेस से क्या तात्पर्य है? वर्क स्पेस क्या है? वर्कशीट का ग्रुप है ना, वर्कशीट का ग्रुप होगा यहां पर आपका करेक्ट। अगला क्वेश्चन देखिए, कंसोलिडेटेड डायलॉग बॉक्स में निम्न में से कौन सा फंक्शन नहीं होता है? क्वेश्चन 14 आपके स्क्रीन पर लगा हुआ है और आप सभी बच्चों को जवाब भेजना है। तो क्वेश्चन 14 का जवाब क्या हो जाएगा, राइट आंसर आपको बताना है। चलिए जल्दी से आप लोग बताएंगे क्वेश्चन 14 का सही जवाब क्या होगा। कंसोलिडेटेड डायलॉग बॉक्स में निम्न में से कौन सा फंक्शन नहीं होता है? तो भाई प्रिंट नहीं होता है। क्या हो जाएगा? प्रिंट नहीं होता है। एक्सेल में एक संख्या को भाग देने के बाद उसके शेषफल को वापस प्राप्त करने के लिए डैश का प्रयोग करते हैं। अगर आप एक्सेल में किसी संख्या को भाग देना चाहते हैं और उसका शेषफल प्राप्त करना चाहते हैं तो क्या यूज करेंगे, कौन सा फार्मूला यूज करते हैं? उसके लिए हम मोड फंक्शन इस्तेमाल करते हैं, है ना, मोड फंक्शन। इसका मतलब क्या होता है? रिमाइंडर वैल्यू ज्ञात करना है, अगर शेषफल ज्ञात करना है तो हम मोड इस्तेमाल करते हैं। आप सभी को उम्मीद है कि मोड फंक्शन आता होगा, कैसे काम करता है, और अगर नहीं आता है तो हमने जैसा कि आपको बताते रहते हैं कि भाई जितने भी हमने Libreoffice के क्लास दिए हैं Calc से संबंधित, है ना, फार्मूलों से संबंधित, उनको एक बार देख लीजिए, सभी फार्मूले आपको समझ में आ जाएंगे। और जिनको नहीं पता है तो कमेंट बॉक्स में बता देना ताकि हम उसको भी भेज दें आपके टेलीग्राम पर, ठीक है। नहीं तो हमें पता नहीं चलेगा कि आपको आता है या नहीं आता है, तो प्लीज़ आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में बता दिया करो जो भी आपकी समस्या हुआ करे, ठीक है। चलिए यहाँ पर हो जाएगा मोड, जो क्या करता है, रिमाइंडर वैल्यू ज्ञात करता है, शेषफल ज्ञात करता है। एक्सेल में डाटा की बड़ी रेंज को एक टूल से सेलेक्ट करके जोड़ा जा सकता है, उस टूल को हम डैश कहते हैं। बताइए क्या बोला गया है, एक्सेल में डाटा की रेंज, एक बड़ी रेंज को एक टूल से सेलेक्ट करके जोड़ा जा सकता है, उसको सम कर सकते हैं। उस टूल को हम क्या कहते हैं, ऑटोफिल कहते हैं, ऑटो करेक्ट कहते हैं, ऑटो सम कहते हैं, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। बताएंगे आप सभी उस टूल को क्या कहते हैं। उस टूल को कहते हैं ऑटो सम, ठीक है। क्या कहते हैं, ऑटो सम कहते हैं। चलिए भाई बहुत अच्छा, अगला क्वेश्चन देखिए, Libreoffice Calc में एक संपूर्ण कॉलम को सेलेक्ट करने के लिए किस कुंजी का प्रयोग करते हैं? Libreoffice Calc में एक संपूर्ण कॉलम को सेलेक्ट करने के लिए किस कुंजी का प्रयोग करते हैं? तो यहां पर हो जाएगा कंट्रोल के साथ में स्पेस बार, ऑप्शन क्या हो जाएगा, we correct हो जाएगा। कंट्रोल के साथ में स्पेस बार प्रेस करेंगे। मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर आपको कार्य करने में सहायता करते हैं, जैसे कि एक डॉक्यूमेंट को टाइप करना या फिर एक स्प्रेडशीट को बनाना आदि। बताएंगे ट्रू होगा कि फॉल्स होगा? तो ये फॉल्स हो जाएगा, ये फॉल्स हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट है आपका, ठीक है। HTML को हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज भी कहा जाता है या कहते हैं। तो जो HTML है इसको हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज भी कहते हैं। ट्रू फॉल्स में जवाब करना है आपको। बिल्कुल सही है, ऑप्शन पहला करेक्ट हो जाएगा, ये आपका ट्रू होगा। और अगला क्वेश्चन है, बेसिक भाषा का प्रयोग निम्न में से किस कार्य के लिए किया जाता है? बेसिक भाषा का प्रयोग निम्न में से किस कार्य के लिए किया जाता है, बताइए कौन सा होगा यहाँ पे correct answer? C option right है आपका। प्रारंभ में सरल भाषा को सिखाने के लिए, प्रारंभ में सरल भाषा को सिखाने के लिए बेसिक भाषा का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, इसको ध्यान रखना है। तो ऑप्शन नंबर यहां पर सी करेक्ट हो जाएगा। भाषा जिसे कंप्यूटर बिना ट्रांसलेट प्रोग्राम के समझता है कहलाती है। ऐसी भाषा जिसे कंप्यूटर बिना ट्रांसलेशन प्रोग्राम के समझ सकता है उसे हम क्या कहते हैं?
चलिए भाई जल्दी से जवाब करिए। तो उसे कहते हैं मशीनी भाषा, है ना, जो कि कंप्यूटर की खुद की भाषा है और कंप्यूटर केवल इसी भाषा को जानता है, केवल मशीनी भाषा को ही समझता है और किसी भाषा में उसे अगर आप आदेश देंगे तो वो नहीं समझेगा। और इसीलिए आज जो हम हाई लेवल लैंग्वेज में काम करते हैं, मीन्स जो भी प्रोग्रामिंग की जाती है, उसके लिए हमें लैंग्वेज ट्रांसलेटर की आवश्यकता होती है, है ना। लैंग्वेज ट्रांसलेटर क्या करता है, उस हाई लेवल जो लैंग्वेज है, हाई लेवल प्रोग्राम है, उसको क्या करता है, ट्रांसलेट करता है लो लेवल लैंग्वेज में, मींस मशीनी भाषा में ट्रांसलेट कर देता है, है ना। भाषा अनुवादक हमें आवश्यकता होती है, भाषा का अनुवाद कर देता है और जब कंप्यूटर की भाषा में ट्रांसलेट हो जाता है तो कंप्यूटर बहुत ही आसानी से उसे समझ लेता है, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखना है, लैंग्वेज ट्रांसलेटर का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि कंपाइलर है, इंटरप्रेटर है, असेंबलर है, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन पूछा है, प्रोलॉग भाषा विकसित हुई, प्रोलॉग भाषा विकसित हुई, अब आपको बताना है कब हुई। कौन सा होगा राइट आंसर? 1972 में, ऑप्शन पहला करेक्ट है। और अगला क्वेश्चन देखिए, कंप्यूटर भाषा जावा के आविष्कारक कौन है? कंप्यूटर भाषा जावा के आविष्कारक कौन है? ये क्वेश्चन पूछा बहुत बार गया है, इसको ध्यान रखना है, 23 वाला, ठीक है। तो यहां पर क्या हो जाएगा? Sun Microsystem, option C, option number C correct है आपका। क्वेश्चन अगला देखिए, सी, बेसिक, कोबॉल और जावा उदाहरण हैं, ये सब कैसे एग्जाम्पल हैं? लो लेवल के हैं या फिर सिस्टम प्रोग्राम के हैं या फिर हाई लेवल के हैं या फिर कंप्यूटर के हैं, जो भी है। ऑप्शन देखिए और जवाब करिए, क्या होगा सही जवाब। तो कौन सा होगा यहाँ पर? हाई लेवल लैंग्वेज हो जाएगा। ये सभी हाई लेवल लैंग्वेज के एग्जाम्पल्स हैं। सारे कंप्यूटरों में लागू होती है बेसिक भाषा, कोबॉल भाषा, मशीनी भाषा, फोर्ट्रान भाषा। बताइए, अभी अभी बताया हमने, है ना, कंप्यूटर कौन सी भाषा को जानता है, कौन सी भाषा को समझता है। तो आप लोग जल्दी से बता दीजिए भाई सही जवाब क्या हो जाएगा। तो सारे कंप्यूटर में लागू होता है मशीनी भाषा, ऑप्शन सी करेक्ट है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है, असेंबली लैंग्वेज है, असेंबली लैंग्वेज है, मशीनी लैंग्वेज है, हाई लेवल लैंग्वेज है, लो लेवल लैंग्वेज है या फिर कंप्यूटर असेंबल करना। असेंबली लैंग्वेज क्या है? तो असेंबली लैंग्वेज आती है लो लेवल के अंतर्गत। किसके अंतर्गत आती है? लो लेवल लैंग्वेज के अंतर्गत आती है। किसी कंप्यूटर प्रोग्राम में बच्चों द्वारा प्रयुक्त भाषा प्रायः कौन सी होती है? किसी कंप्यूटर प्रोग्राम में बच्चों द्वारा प्रयुक्त भाषा प्रायः कौन सी होती है? तो यहाँ पर होगा वी, फिर हो जाएगा लोगो, ऑप्शन बी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखिए, किस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को ट्रांसलेट की जरूरत नहीं होती है? बताएंगे आप सभी, ये भी क्वेश्चन अभी बताया, मतलब इसी टाइप से आपको बताया। तो बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं ना जो रिलेट करते हैं एक दूसरे से, और जिन पर आप लोग अगर समझदार हैं तो आइडिया लगा सकते हैं कि हाँ भाई ये क्वेश्चन सही हो सकता है। ऐसे भी बहुत सारे क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे आपके एग्जाम में, ठीक है।
तो यहाँ पर बताइए क्या हो जाएगा, किस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को ट्रांसलेट करने की जरूरत नहीं होती है? ऑप्शन डी मशीन लैंग्वेज, ठीक है, ऑप्शन डी हो जाएगा मशीन लैंग्वेज को। और अगला क्वेश्चन देखिए, असेंबली लैंग्वेज क्या है? असेंबली लैंग्वेज क्या है? मशीन लैंग्वेज है, हाई लेवल है, लो लेवल है, तो ये हो जाएगा लो लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है आपकी मशीन लैंग्वेज। और अंतिम प्रश्न आपसे पूछा है, सी भाषा डैश के द्वारा विकसित की गई, मतलब सी भाषा किसके द्वारा विकसित की गई? आप सभी बच्चों को जवाब करना है और किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए, ये क्वेश्चन सबका सही होना चाहिए क्योंकि आज का ये अंतिम प्रश्न है, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा Dennis Ritchie, option number B हो जाएगा डेनिस रिची, ठीक है, ध्यान रखना है। आज की क्लास बस यहीं तक थी, उम्मीद करता हूं कि आप सभी को क्लास पसंद आई होगी। और एक बार फिर आप सभी को आने वाले नया साल 2021 की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई। और हमारी यही कामना है कि आप सभी के लिए आने वाला नया साल 2021 बहुत खास होगा, बहुत कुछ लेकर आएगा, बहुत लोगों को जॉब मिलेगी, है ना, बहुत लोग आगे बढ़ेंगे अपने कार्य में। और जो लोग अभी प्रयास कर रहे हैं, आपको बस इस नए साल में अच्छे से प्रयास करना है, सफलता आपको जरूर हासिल होगी। यही हमारी शुभकामनाएं हैं आप सभी के साथ। और इसी के साथ आज का ये क्लास फिनिश करते हैं, एंड करते हैं। और अब हम आप सभी को मिलेंगे एक साल के बाद, यानी कि नए साल 2021 में। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, गुड।